कुम्ब राशी किसमत का पन्ना पलटने वाला हैं पांच बड़ी भाहेंकर घटना होने वाली हैं नमस्कार दोस्तो जाए भोलेनाद दोस्तो आज हम आपको तीन फरवरी की कुम्ब राशी बहुश्य बताने वाले हैं जहां दोस्तो हर एक बात को विस्तार से समझेंगे तो इस वुड़े को बिल्कुल भी मिस ना करें अंतर तक जरूर देखें और हमारे चैनल ट्रेंडिंग राशी बल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए तो चलिए जानते हैं कुम्ब राशी के बारे में दोस्तो अपने खराब मूड को शादी शुदा जिंदगी में तना का कारण ना बनने दे इससे बचने की कोशिश करें नहीं तो बाद में पस्ता ना पड़ेगा आपका धन आपके काम तभी आता है जब आप फिजुल खर्ची करने से खुद को रोकते हैं आज ये बात आपको अच्छी तरसे समझ में भी आ सकती हैं घरेलू मामलों पर तुरंत ध्यान देने के जरुवत हैं आपके और से की गई लापरवा ही महंगी साबित हो सकती हैं याद रखे हैं कि आँखें कभी जूट नहीं बोलती हैं आपके प्रीया के आँखें आपको जगडे आज आपके वईवाही जीवन में कट्डूता को बढ़ा सकते हैं इसलिए आपको जाई कि दूसरों के कहने और भकावे में ना आएगा दोस्तों अपनी खुद की मन की सुनिएगा और तबी कोई भी एक्शन लेजएगा घर में धार्मिक कारे हो सकता हैं लेकिन आ अगर हम सामने रचपल की बात करें तो आपको कोई नई जिम्मेदरी दी जा सकती है आप उस काम को अपनी चत्रुआई और फूर्ती से बहुती आसानी से पुरा कर सकते हैं अपने अच्छे कामों के लिए आपको समाज में कोई सम्मान मिल सकता है अपनी वाणी पर नेंतर करना आप कले बेहत जरूरी होगा खरी दरी करते हुए थोड़ा सयम रखेगा अन्यता आप अधिक खर्च कर सकते हैं किसे अन्य व्यक्ति पर आपको किसी भी प्रकार की टिका टिपनी करने से बचना होगा अपने साथियों में से कोई साथी आपको कही पर निवेश के अच के कारण आप दिन बर व्यस्तर है सकते हैं प्यार की कमी महसुस हो सकती हैं नई परियोजनाओं और खर्चों को टाल दे मुम्किन है कि आपके अतिर से जुड़ा कोई शख्स आपसे संपर करेगा और यह दिन यादगार बना देगा ठीक कम्यूनिकेशन ना होने के चलते प परन्तों घरेलू जरूतों के पीछे अधिक पैसा खर्च हो सकता हैं आप अपनी फिजुल खर्ची पर लगाव रखेगा स्वास्ते के लिहाद से दिन बहुती कमज़र रहीगा बदलते मोसम की वज़े से आपकी सेहत थोड़ी बहुत खराब हो सकती है इसलिए सेहत पर ध जरूत नहीं है आपके आसपास की लोग आपको प्रोस्तायत करेंगे वो सरहेंगे आपके पिता की कोई सलाह कारिक शेत्र में आपको धनलाब करा सकती हैं जिने आप चाहते हैं उनके साथ आप उपहरों का लिंदिन भी कर सकते हैं तो चले बात करते हैं कि कि किसमत का पन्न आखों से देखेंगे जो कुछ बुरी चीजे आपके साथ हो रही थी जो कुछ आर्थिक परिशानियों उसे आप जोज रहे थे वो सभी आज की दिन थोड़े थोड़े ठीक होते रहेंगे आप अपनी आखों से देखेंगे कि सब कुछ अर्थिक परस्तिती भी अच्छित बनती जा रही हैं जो कुछ बुरी चीज़े आपके साथ हो रही थी वो आज की दिन से कम होती भी जा रही है यह सब कुछ आप अपने हाखों से देखेंगे इसे आपका किस्मत जो कि पुलड सकता है भागे भी साथ देगा और आज से आप कुछ अच्छा कारे करने की जरूर सुचेगा कोई प्लान बनाएगा आपको सफलता जरूर मिलेगी तो चलिए बात करते हैं आपका धन रशिपल कैसा रहेगा उसके बारे में उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल ट्रेंडिंग रशिपल को पातारी हैं उसका हल अगर आप जोती शास्तर के अनुसार और कुंडले के अधर पर जानना चाते हैं तो आप हमसे संपर्क कर सकते हैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो नंबर दिया गया है उससे नंबर पर कॉल करें अथो वाट्सप मेंस्स करें हमारे त प्रॉब्लेम प्रशनियों का समधान भी क्या जाएगा तो चले जानते हैं आपके धनराशिकल के बारे में आपका कारिया और घर दोनों आपके समय की मांग कर रहे हैं किसी दोख या फिर अप प्रत्यशित बिमारी से आप आहत अवश्य हो सकते हैं लेकिन आपके सहस में क अरतिक निर्ने लेने और अपनी सहयोग्यों से जुड़ने के लिए यह समय उचित हैं छात्रों के लिए यह किसी पी परीक्ष्या में उतरने के लिए एक अच्छा दिन हैं सपलता आपके साथ हैं पेशोरों के लिए आपके कारिस्तल पर एक सकरत्मक दिन होगा लंबित कारिक्षेतर में किसी बात के लिए अपनी आवाज को तेज करनी पर सकती हैं लेकिन एक बात का ध्यान रखे कि ऐसे में आपको शैंती से ही अपनी बात कहनी चाहिए लेकिन इसका मतलब यह नहीं कि आप अपनी बात अपनी बॉस के सामने ना रखे अगर आपको इस बात का और आत्म विश्वा से आप पूरा संसार जितने का सामर्त रख सकते हैं अपनी चाहत का प्रमान देने के लिए तैयर रहेगा इसके लिए अपनी प्रिये को उपार दें या फिर एक दुसरे के लिए कुछ अलग करिएगा आप बहुनात्म को रूप से सुरक्षित महसुस करेंगे क्योंकि आपको लगेगा कि आपका साथ ही आपको तरफ ध्यान नहीं दे रहा है लेकिन ऐसा नहीं है दोस्तों समय के चलते या पिर किसी काम की वज़े से आपसे वह ज्यादा संपर्ग नहीं कर पारा होगा या फिर आपसे नहीं मिल पारा होगा या फिर आप गले समय नहीं दे पारा होगा लेकिन ऐसा बिल्कुल भी मत समझेगा कि वह आपसे प्यार नहीं कर दा दोस्तों आखिर में बात करते हैं आपका स्वास्तरा शिपल कैसा रहीगा उसके बारे में आज आप आराम के मूर में हैं आप इसके लिए अलग-अलग तकनी को जैसे की मसाज, तेरे की एपर खुद का ख्याल रख सकते हैं योगा भी अच्छा हुई कल्प हैं दिन के दुसरे भाग में या तो आपके पास महमान आएंगे या आप किसी के घर भी जा सकते हैं पार्टी करते हुई भी अपने स्वास का ध्यान रखना ना भुले नहीं तो पेट दर्ज से परेशान हो सकते हैं दोस्त और परिवार के बीच व्यस्तता बनी रहीगी तो दोस्तों कुछ इस तरह से आपका जोकी कुमब राशिपल रहने वाला है वीडियो में बताएंगे जानकारी जोकी जोतिश, पंचांग, मानताओं और धर्मकरंतों से लिए गई है हमारा उद्देश महत सूचना पहुंचा रहा है आप इसे सूचना ही तो लीजीगा इसके अत्रीत अगर आप मानते हैं, अपनाते हैं और इनका उप्योग भी करते हैं तो इससे पहले अपने नजदी के कुलपंडी से अवश्यस संपर करेगा आप जाहे तो ट्रेंडिंग राशिपल से भी संपर कर सकते हैं कुंडले और इसमें मामुड़ों सा बदला हो सकता है दोस्तों हमरे चैनल पर आपको इसी तरह हर राशिपल के रेलेटर वडियो देखने को मिलीगी जिससे आप आने वाली दिनों के बारे में पहले से अनुमान लगा सकते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरू किजीगा दोस्तों आज की सुड़ों में बस इतना ही मिलते गने वड़ों के साथ धन्यवाद